क्या आप पिज्जा खाते हैं, काट के खाते हैं या फिर खैर छोड़िए, जैसे भी खाते हो, पर फर्ज कीजिए कि आपका बर्थडे है और आप किसी महिला मित्र को ट्रीट देने के लिए पिज्जा ईटरी में जाते हैं। क्या आपके जहन में एक बार भी यह बात आएगी कि यहां से वापस लौटते वक्त आप अरेस्ट भी हो सकते हैं? नहीं ना? पर ऐसा ही कुछ हुआ है UP के बिजनौर में। 14 दिसंबर 2020 को रात करीब साढ़े दस बजे एक लड़की अपने फॉर्मर क्लासमेट के साथ एक फ्रेंड के बर्थडे पार्टी से लौट रही थी। तभी उन्हें कुछ लोगों ने धर दबोचा। भैया देखो, आजकल मोहल्ले वाले अंकल सिर्फ कमेंट पास नहीं करते हैं, सीधा पूछताछ शुरू कर देते हैं। तो भाई छानबीन हुई, पूछताछ हुई तो पता चला कि भाई लड़का और लड़की दोनों अलग-अलग धर्मों से हैं। लड़का मुसलमान, लड़की दलित। बस फिर क्या था, लड़के को भीड़ ने खूब कूटा और उसके बाद थाने लेकर चले गई। लड़के पर इलीगल कन्वर्जन और किडनैपिंग के अलावा एससी एसटी एक्ट और पॉस्को भी लगा दिया गया। अब ये कहोगे कि यार Deshbhakt, इतने बड़े देश में ऐसी छोटी मोटी बातें तो होती रहती हैं, लेकिन करीबन 50 और ऐसे अरेस्ट हुए हैं पिछले एक डेढ़ महीने में UP में love jihad केसेस के मामले में। Deshbhakt के आज के एपिसोड में जानेंगे कि क्या है ये love jihad, कौन इसको चला रहा है, ये शुरू कहां से हुआ था और इस संगीन अपराध के लिए, इस कंस्पिरेसी के लिए, इससे निपटने के लिए सरकार क्या कर रही है। 28 नवंबर को उत्तर प्रदेश में एक अति उत्तम कानून पास किया गया। कानून का नाम UP prohibition of unlawful conversion of religion ordinance 2020। इसके बाद कई ऐसी घटनाएं या कह लीजिए ऐसी कई दुर्घटनाएं अब सामने आई हैं। बेसिकली ये कानून कहता है कि अगर रिलीजियस कन्वर्जन केवल शादी के मकसद से किया गया हो, मिसरिप्रेजेंटेशन हो, फोर्स हो, अनड्यू इंफ्लुएंस हो, कोअर्शन हो, अल्योरमेंट हो, या फिर किसी भी तरीके का फ्रॉडुलेंट तरीका इस्तेमाल किया गया हो, तो वो इस कानून के तहत एक नॉन बेलेबल ऑफेंस होगा और इसकी सजा एक साल से लेकर दस साल तक होगी, depending on whether the victim is a minor or an SC ST woman, etcetera etcetera. देखिए, सुनने में ये कानून बहुत सिंपल लगता है और सही भी। अरे भाई, कोई फ्रॉडुलेंट तरीके से किसी को कन्वर्ट कराने के लिए शादी करेगा तो पनिशमेंट होनी चाहिए। तो फिर क्यों, क्यों इसके पीछे ये लिब्रांडू लेफ्टिस्ट टाइप लोग इतना हो हल्ला मचा रहे हैं? ये समझने के लिए सबसे पहले समझना होगा इस कानून का आधार। अब यार एडिटर ऐसे काम मत किया करो यार, आजकल ये, ये आधार नंबर के बेसिस पे इतने सारे स्कैम वैम भी होने लगे हैं। कुछ लगाना है तो वो सब्सक्राइब बटन लगाओ ना, है? बिना किसी आधार लोग इतने सारे एपिसोड्स देख लेते हैं और सब्सक्राइब बटन भी नहीं दबाते, अच्छी बात नहीं है। खैर, बैक टू द स्टोरी. अब देखिए, ये love jihad की स्टोरी शुरू होती है 2009 में केरला और कोस्टल कर्नाटका में, जहां एक भूत खड़ा कर दिया गया था। भूत का नाम रखा गया love jihad. अब यही वाला नाम क्यों रखा गया था?
ऐसे ही।
सेक्सी लग रहा था।
केरला के कैथोलिक बिशप्स काउंसिल ने क्लेम किया था कि अक्टूबर 2009 तक कुल 4500 क्रिश्चियन लड़कियों को टारगेट किया गया है एक कार्यक्रम के तहत। और वहीं हिंदू जागृति समिति ने कहा कि सिर्फ कर्नाटका में 30,000 हिंदू लड़कियों को कन्वर्ट किया गया है। प्रोटेस्ट हुए, कैंपेन्स चले, पोस्टर कैंपेन्स भी खूब चले। फिर सारे किए करे पर पानी फिर गया जब 25 जून 2014 को केरला के चीफ मिनिस्टर ऊमन चैंडी ने विधानसभा में स्टेटमेंट देकर कहा कि 2006 से लेकर 2014 तक स्टेट में करीबन 2600 लड़कियों का कन्वर्जन हुआ है और इसमें से एक भी फोर्स्ड कन्वर्जन नहीं था। मतलब love jihad के इतने सारे एलिगेशंस बेसलेस थे, हैं? ये तो वही बात हो गई कि खोदा पहाड़ निकला जुमला, मेरा मतलब है निकली चुईया। यहां आपको अब थोड़ा सा समझना होगा कॉन्सेप्ट ऑफ love jihad. ऐसा नहीं है कि कोई भी इंटरफेथ मैरिज love jihad होता है। इंटरफेथ मैरिजेस तो रूलिंग पार्टी के नेताओं के भी है। Love jihad एक बड़ी कंस्पिरेसी थियरी है जिसके अंतर्गत एक प्लान्ड वे में एक ग्रुप काम कर रहा है, एक, एक, एक जुट काम कर रहा है, इसकी विदेशी फंडिंग चल रही है और इसका मकसद है प्रेम जाल में फंसा के शादी करना, ज्यादा से ज्यादा लड़कियों का धर्म परिवर्तन कराना और इसी तरह india का इस्लामीकरण करना। हैशटैग हिंदू खतरे में, हैशटैग गज़वा हिंद। यानी जो काम बम से अभी तक नहीं हो पाया उसको रोमांस से करना है। इतनी बड़ी साजिश, लेकिन love jihad की आज तक कोई लीगल डेफिनेशन नहीं है। केरला में फेल होने के बाद love jihad पहुंची उत्तर प्रदेश। अगर पॉलिटिक्स एक प्योर साइंस होता तो हमारे yogi जी कोई न्यूटन आइंस्टाइन से कम नहीं होते, क्योंकि लोगों की फीलिंग्स, उनकी इनसिक्योरिटीज वो खूब समझते हैं। उन्होंने समझा ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन और 2014 के UP बाईपोल्स में love jihad को इशू बना डाला। हालांकि पार्टी की टॉप लीडरशिप इससे अनजान बनी रही। अरे भाई, हर नए एक्सपेरिमेंट की जानकारी हाईकमांड को थोड़ी देनी जरूरी होती है। जैसे न्यूटन को पता था लॉज ऑफ मोशन, वैसे yogi जी को पता था पब्लिक इमोशन। तो कोर्ट की फटकार के बावजूद उनका यह मुद्दा जारी रहा। इनफैक्ट हाल ही में उन्होंने love jihad करने वालों का राम नाम सत्य करने की भी बात की है। बस इसी धारणा और सोच के चलते लगाया गया यह नया कानून। एक तरीके से आपको इसको पोल प्रॉमिस की फुलफिलमेंट भी समझ सकते हैं। हालांकि ऑफिशियली बीजेपी के मैनिफेस्टो में नहीं है, पर हर जुमला सिर्फ जुमला थोड़ी ना रह जाता है, कुछ हकीकत में भी बदल जाते हैं। तो अब बात करते हैं इस कानून की समस्याओं के बारे में, क्योंकि भाई पब्लिक को तो ज्यादा कुछ प्रॉब्लम लग नहीं रहा है। देखिए, love jihad के मामले में ना तो सरकार के पास कोई डेटा है, ना ही एनसीडब्ल्यू के पास कोई डेटा है। इनफैक्ट एक एसआईटी UP पुलिस द्वारा गठित की गई थी कानपुर में love jihad के मामलों की जांच करने के लिए। कुल 14 केसेस के जांच के बाद एसआईटी ने खुद ही कहा कि love jihad का कोई एविडेंस ही नहीं मिला। जिस टर्म के बेसिस पे यह कानून बनाया गया है उसका ना कोई डेटा है, ना एविडेंस है, ना लीगल डेफिनेशन है।
हाँ, हालाँकि, अ, कहीं सुनी बातें बहुत सारी हैं। यह बिल्कुल एक ऐसी बिल्डिंग की तरह है जिसके पिलर्स नहीं हैं, फाउंडेशन के नाम पे बस हवा है। वो अंग्रेजी में कहते हैं ना, building castles in the air. दूसरा problem, personal liberty and right to privacy. Article 21 है ना हमारे संविधान का, जिसके बारे में हम आजकल थोड़ा कम जानते हैं। हमारा आर्टिकल 21 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ india ये कहता है कि पर्सनल लिबर्टी देश के हर नागरिक का फंडामेंटल राइट है। क्या खाना है, क्या पहनना है, किससे शादी करना है, इसकी स्वतंत्रता हमको हमारा संविधान देता है। पर इस कानून के माध्यम से कन्वर्जन के साथ-साथ इंटरफेथ मैरिजेस पर अंकुश लगाने की कोशिश की जा रही है, ऐसा प्रतीत होता है। मतलब मियां बीबी राजी, लेकिन बीच में आ गया नाजी। हां, इस कानून में यह प्रावधान जरूर है कि अगर आपको कन्वर्ट करना है तो आपको आजादी है, बस आपको 60 दिन पहले डीएम के ऑफिस में एक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म भर के देना होगा। फिर इसकी जाँच होगी और जाँच के दौरान आपकी जो ये चॉइस है ना ऑफ कन्वर्जन, ये प्राइवेट नहीं रहेगी। तो मामला यह भी है कि यह कानून आपके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट टू प्रिवेसी का उल्लंघन करता है। इस कानून को पेट्रियार्कल और सेक्सिस्ट भी बताया जा रहा है। कहने का मतलब यह है कि कानून मान के चलता है कि बालिग हिंदू लड़कियों में इतनी सोच, इतनी शक्ति नहीं होती है कि वो अपनी जिंदगी के फैसले खुद कर सके। उन्हें ट्रैप किया जा सकता है और वो भी लगता है काफी आसानी से, और उन्हें इस साजिश से बचाने की जरूरत है। बेचारी है ना वो। और दूसरी तरफ अगर आप कानून लागू होने के बाद पहले महीने के स्टेटिस्टिक्स देखें तो पता चलता है कि एक ही महीने में इस कानून के तहत कम से कम 14 केसेस तो दर्ज हुई हैं और 14 में सिर्फ 2 ऐसी केसेस हैं जहाँ कंप्लेनेंट एक्चुअली खुद विक्टिम महिला है। बाकी 12 केसेस में महिलाओं के रिश्तेदार हैं। मैं, हमारा समाज देखिए कितना हेल्पफुल हो गया है, कितना जिम्मेदार हो गया है, हैं, कि महिलाओं की इस तरीके से मदद हो रही है। अक्सर ऐसे केसेस में देखा जाता है कि महिला अपनी मर्जी से भाग कर शादी कर लेती है, पर परिवार वालों को बात रास नहीं आती है। अब उनको मिल गया है परफेक्ट वेपन। तो पहले ये परिवार वाले किडनैपिंग का केस दर्ज करते थे, अब सीधा Love Jihad. तो ये कानून महिला से डिसीजन मेकिंग छीन कर वापस परिवार के हाथ में दे देती है। Then there is problem number 4, the burden of proof. देखिए, बर्डन ऑफ प्रूफ का सिंपल मीनिंग है किसी को साबित करना होगा ना, दोष या निर्दोष। जैसे कि मर्डर केस में आप बर्डन ऑफ प्रूफ प्रोसिक्यूशन पर होता है, मतलब आरोप लगाने वाले को साबित करना होता है कि अक्यूज ने मर्डर किया, और अक्यूज्ड को माना जाता है इनोसेंट टिल प्रूवन गिल्टी। पर इस कानून में देखिए खूबी, बर्डन ऑफ प्रूफ रखा गया है कन्वर्जन करने वाले पे, यानी अक्यूज्ड। तो मतलब आप पर Love Jihad का आरोप लगा दिया जाता है, पुलिस आपको इस धारा के अंदर जेल में बंद कर देती है। अब आपको प्रूफ करना है कि कन्वर्जन और शादी कन्वर्ट होने वाली महिला ने अपने ओन फ्री विल से किया है। जब तक आप यह प्रूव नहीं कर पाओगे, you are guilty till you prove yourself innocent.
Then there is the problem number five of incentives of interfaith marriages. अरे UP में एक जगह इस तरीके का कानून लगाया जा रहा है जो इंटरफेथ मैरिजेस को डिसइंसेंटिवाइज कर रही है और कभी-कभी पनिश कर रही है। वहीं दूसरी तरफ एक स्कीम भी चल रही है कि अगर आप इंटरफेथ मैरिज करते हैं तो आपको सरकार की तरफ से पचास हजार रुपए नकद दिए जाएंगे। मतलब ये चल क्या रहा है यार इधर, है ये इंटरफेथ मैरिज हो रहा है या सांप सीढ़ी का खेल चल रहा है यहां? खैर, इस कानून की आलोचना कानून जानने वालों, उनके जानकारों ने भी की है और रूलिंग पार्टी के अलायंस पार्टनर्स ने भी की है। मुख्य रूप से इसको इस्लामोफोबिया से प्रेरित बताया जा रहा है और इसकी तुलना नाजी जर्मनी के मिसजिनेशन लॉ से भी किया जा रहा है। बहरहाल, इस कानून को Supreme Court में अब चैलेंज किया गया है, पर योगी सरकार के पास इसमें हारने के लिए कुछ ज्यादा है नहीं, क्योंकि सरकार ने एक ऐसा सॉलिड मुद्दा चुना है जिसने ऑलरेडी हमारे दिल में जगह कर ली है। सबूत हो या ना हो, फुल स्केल जिहाद हो या ना हो, फॉरेन फंडिंग हो या ना हो, कोई एक्चुअली ऐसी स्कीम है या नहीं है पता नहीं, लेकिन कुछ ऐसे फोर्सेबल कन्वर्जन्स जरूर हुए हैं, हो रहे हैं, शायद होते भी रहेंगे। बस इसी के बेसिस पर एक मुद्दा बखूबी बनाया गया है जो सबसे बड़ा सवाल अब बन गया है देश में। बाकी सारे मुद्दे, इकोनॉमी, नौकरी, लॉ एंड ऑर्डर, उसकी परवाह किसको है? और अगर, अगर Supreme Court ने इस लॉ पर किसी तरीके का रिस्ट्रिक्शन लगा दिया, चेक लगा दिया, तो कोई खास लॉस नहीं है, क्योंकि लोगों के कोर्ट में, जनता की अदालत में यह लॉ ऑलरेडी हिट हो चुकी है और इसका पॉलिटिकल बेनिफिट भी सरकार को जरूर मिलेगा। तो सवाल आप, आप पर है कि आप कौन से लॉ को मानते हो, कौन से लॉ को सही देखते हो और कौन से जो मुद्दे हैं जो गायब हो चुके हैं उन पर वापस सवाल करते हो या नहीं।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।